हाई, मैं नेम इस पारूल अरोडा, मैं नेशनल गोल्ड मैडलेस्ट जिमनास्टू, मैं हर्याना अमबाला से हूँ, मैंने 14 इर्स जिमनास्टिक की है क्योंकि हम कुछ नया और क्रियेटीव ट्राइ करना चाहते थे तो मेरे फ्रेंड माइकल होशार सिंग ने मुझे कहा कि मुझे साडी में फ्लिप करना चाहिए तो पहले तो मुझे लगा कि साडी में कैसे फ्लिप कर सकते हैं क्योंकि लेडिज के लिए साडी में चलना ही अपने आप में बड़ा चैलेंज है बट मैंने वो चैलेंज एकसेप्ट किया एंड मैंने ट्राइ किया बट उसके बाद जब मेरी पफेक्टली लेंडिंग आई तो मुझे कॉन्फिडेंस आया कि हा मैं साडी में फ्लिप कर सकती हूं और साडी पर्सनली भी मुझे बहुत जादा पसंद है इसलिए मैंने अलग-अलग ड्रेसिज में फ्लिप ट्राइ की और जिसको करने के बाद मुझे और जब ज़दा कॉन्फिडेंस आया और जब मैंने अपनी फ्लिप देखी भी तो वो अलग-अलग ड्रेसिज में और भी ज़दा ब्यूटिफुल लग रही थी तो अगर किसी लड़की ने साडी पहनी है या सूट पहना है तो लोग उसे उसी तरह जज़ कर लेते हैं कि वो डैलिकेट होगी वाट ऐसा नहीं है अगर किसी लड़की ने साडी पहनी है तो शी कैन बी अथलीट she can be powerful and she can do anything at any stage तो यह अपने आप में ही feminist statement है सबका अपना अपना नजरिया है किसी भी चीज़ को देखने का तो जब मैंने शोशल मीडिया पे अपनी वीडियो अपलोड करना स्टार्ट किया तो मुझे बहुत अच्छे कमेंट्स भी आए और बहुत बुरे कमेंट्स भी आए बट मैंने कभी भी बुरे कमेंट्स पे ध्यान नहीं दिया क्योंकि ये चीज़े मेरे लिए matter नहीं करती मैं सिरफ उसी चीजों पे focus करती हूँ जो मैं करना चाहती हूँ मैं ये कहना चाहूंगी उन गर्ल्स से जो जिमनास बनना चाहती है या जिमनास नहीं भी बनना चाहती जो भी तुम कर रहे हो उसे पुरी मेहनत पुरी लगन से करो चैलेंजिस सबकी लाइफ में आते हैं उन्हें ओवरकम करो और आगे बढ़ो